मॉल में जब हम डोर पर पहुँचते हैं वो डोर ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है। ऐसे कई सिक्योरिटी सर्किट्स होते हैं, जैसे ही किसी थीफ ने, किसी चोर ने अंदर हाथ डाला और अचानक से अलार्म, अलार्म बजना स्टार्ट हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है सो कॉल्ड एक सेंसर के कारण। वो सेंसर किसके बने होते हैं? वो बने होते हैं Photo Diode के अंदर। एक्चुअली में जैसे ही पर्सन पास में आता है, यहाँ पर जो सेंसर लगा होता है बेसिकली जिसके अंदर Photo Diode होता है, वो ये सेंस करता है कि जो लाइट हम सेंड कर रहे थे वो वापस आने लगी किसी से टकरा कर, तो ये जो गेट है ये गेट ओपन हो जाएगा। वे उसी तरह से यहाँ पर एक Photo Diode लगा हुआ था, ये सर्किट के साथ कनेक्टेड था। जैसे ही बीच में हाथ आया तो वो सिग्नल इंटरप्ट हुआ, Photo Diode के अंदर जो करंट था उसकी वैल्यू में चेंज आया और बल्ब जो है वो ग्लो होना स्टार्ट हो गया। तो ये सारी चीजें अपन Photo Diode से करते हैं दोस्तों। तो चलिए समझते हैं Photo Diode को मजे के साथ। बेसिकली इसके अंदर का बहुत सिंपल सा ऑपरेशन है। यहां पर क्या होता है, जब लाइट इंसिडेंट होती है तो लाइट इंसिडेंट होने पर यहां जंक्शन के अक्रॉस इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होते हैं। मगर कब जनरेट होंगे? जब जो लाइट इंसिडेंट हो रही है उसकी एनर्जी, यहां पर जो एनर्जी बैंड गैप है, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड, याद आया कुछ? हम लोगों ने कुछ पढ़ा था ना ऐसा एनर्जी बैंड गैप। ये वैलेंस बैंड होता है, ये हमारे पास कंडक्शन बैंड होता है और इस एक्सिस पर अपन एनर्जी ले रहे होते थे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। तो जो मटेरियल हमने यहाँ पे यूज किया उस मटेरियल का जो भी बैंड गैप होगा, जब उससे ज्यादा एनर्जी यहाँ इंसिडेंट होगी तो होगा क्या, ये इलेक्ट्रॉन जो है वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में पहुंच जाएंगे, यहाँ पर चार्ज कैरियर जनरेट होंगे, चार्ज कैरियर जनरेट होंगे तो करंट की वैल्यू में चेंज आएगा। हम रिवर्स बायस में यूज करते हैं किसको? Photo Diode को। क्यों रिवर्स बायस में यूज करते हैं वो भी मैं तुमको बताऊंगा, इसमें तुम्हारे पास आंसर भी है उस चीज का, क्योंकि रिवर्स बायस में बहुत छोटा सा करंट फ्लो होता है, तो जैसे ही लाइट इंसिडेंट होगी तो जो करंट में चेंज आएगा वो उस छोटे से करंट में बड़ा बड़ा दिखेगा, इसको हम सेंस कर पाएंगे, इसीलिए हम इसको रिवर्स बायस में यूज करते हैं। और बिल्कुल सिंपल सा एक सर्किट डायग्राम है। एलईडी में एरो आउटवर्ड होते थे, Photo Diode में एरोज हमारे इनवर्ड्स होते हैं, अंदर की तरफ होते हैं। अब अगर अपन आगे बढ़ें तो जो भी मैंने तुम्हें समझाया वो सारी की सारी चीजें तुम्हें स्लाइड में मिल जाएंगी कि when the photo diode is illuminated with light energy is greater than the energy gap, अभी बताया था, then in semiconductor then electron hole pairs are generated to the absorption of photon. जैसे ही फोटोन एब्जॉर्ब होगा वैसे ही इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होंगे। इसकी वजह से when external load is connected, current flows in the magnitude of the photo current depends on the intensity of the light. जैसे ही एक्सटर्नल सर्किट के अंदर वो कनेक्शन होगा, लाइट इंसिडेंट होगी, जैसे ही इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुए, करंट चेंज हुआ, और बस इस करंट चेंज को ही हम सेंस कर लेते हैं और इसीलिए Photo Diode हमारे सेंसर की तरह काम कर रहा होता है। तो बहुत सिंपल सा इसका लॉजिक था, बहुत सिंपल सी वर्किंग थी।
अगर किसी ने आपसे इसकी रिवर्स बायस कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में या कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूछा तो देखो भाई अपन इसको रिवर्स बायस में यूज कर रहे हैं, हम इसको ब्रेकडाउन के पहले यूज कर रहे हैं। तो जैसे जैसे आप इंटेंसिटी बढ़ाओगे, होता क्या है, जो रिवर्स सैचुरेशन करंट है, अगर आपकी इंटेंसिटी I one है तो उस केस में यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होल पेयर कम जनरेट हो रहे थे। आपने अगर इंटेंसिटी बढ़ा दी तो इलेक्ट्रॉन होल पेयर बढ़ जाएंगे, तो यहाँ पर जो रिवर्स में करंट होगा वो भी बढ़ जाएगा। यानी कि बेसिकली आप इसको रिवर्स बायस में यूज करते हो, रिवर्स बायस की कैरेक्टरिस्टिक्स बनाओ, जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ती चली जाएगी ये ग्राफ जो है आपका नीचे की तरफ शिफ्ट होता चला जाएगा। ये आपके पास सिंपल आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स थी, किसकी, डायोड की। किस केस में, Photo Diode के केस में, जब हम उसको Photo Diode की तरह यूज करते हैं। अब हमसे यह कहा जाता है why photo diode is used in reverse bias. तो मैं आपसे कहूंगा कि आपके पास वन लाख रुपीस हैं और मैंने आपको वन रुपीस दिए, आप कहोगे कोई फर्क नहीं पड़ता बाबा जी, हमारे पास तो एक लाख रुपए थे, आपने एक रुपए दे दिया, क्या चेंज दिखेगा, कुछ चेंज नहीं दिखेगा। जब हम फॉरवर्ड बायस में डायोड को यूज करते हैं तो करंट होता है मिली एम्पियर में, उसमें जब अपन लाइट इंसिडेंट कराएंगे तो जो चेंज आएगा अपने पास करंट में बहुत थोड़ा सा आएगा, उसको सेंस ही नहीं कर पाएंगे। मगर रिवर्स बायस में करंट होता है माइक्रो एम्पियर में, तुम्हारे पास थे एक रुपए और मैंने तुम्हें दे दिए एक रुपए, भैया तुम्हारा पैसे डबल हो चुके हैं। ऑल्दो एक रुपए बहुत छोटा एग्जाम्पल है, बट समझने के लिए बहुत कुछ है। तो एक थे, एक और दे दिए तो आपके पास हो गए डबल, तो यार ये डबल का चेंज दिख रहा है ना, चेंज बड़ा दिखेगा तुमको। इसीलिए जब हम रिवर्स बायस में यूज करते हैं तो Photo Diode का जो करंट दिखता है, चेंज दिखता है, वो हम इजीली ऑब्जर्व कर सकते हैं। That is why photo diode is always used in reverse bias. So simple सी चीजें थी Photo Diode के अंदर, बहुत सिंपल वर्ड्स में बहुत कम टाइम में मैंने आपको इसको एक्सप्लेन कर दिया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें अपन बात करेंगे सोलर सेल की। Keep liking, keep sharing, keep subscribing our channel. Thank you so much. जय हो।